ओह ओपलेसेंस, जरा सोच कर तो देखो, मैं एक शानदार नए गाउन में बाहर आती हुई कैंटलॉट के ग्रैंड गैलोपिंग गैला में। क्यों? हाँ, इसे मैंने खुद बनाया है। पूछने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ओह ओपल, तुम बिल्कुल मेरी मदद कर सकती हो। Thank you. ये क्या, तुम मेरी और मदद करना चाहती हो? और तुम कितनी स्वीट हो। जरा ध्यान से, हिलना मत। इसमें ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, फिक्र मत करो, बस ऐसे ही खड़ी रहो।
My little pony, my little pony, my little pony. सोचती थी क्या है ये दोस्ती, सीखा है ये मैजिक तुमसे ही। बिग एडवेंचर और मस्ती, एक ब्यूटीफुल दिल जो है स्ट्रॉन्ग भी, शेयरिंग काइंडनेस है इजी और मैजिक से ही जिंदगी मेरी दोस्त टूटेगी ये दोस्ती है पक्की।
Good day, Rarity.
क्या तुम देख नहीं सकती रैरिटी कितने ध्यान से काम करने की कोशिश कर रही है?
वो क्या बना रही है?
देखने में तो ड्रेस लगती है।
वेल सही कहा, आखिर ये एक ड्रेस मेकर की शॉप है।
क्या मैं तुम लोगों की कुछ मदद कर सकती हूँ?
ओह, परेशानी के लिए माफी चाहती हूँ रैरिटी, पर मुझे तुमसे काम था। क्या तुम मेरे लिए एक बटन ठीक कर सकती हो? ये मेरी ग्रैंड गैलोपिंग गाला की ड्रेस है।
आ, नहीं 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 नहीं, तुम ये नहीं पहन सकती। आ, पुराना है ये बहुत। तुम्हें ग्याला के लिए एक खूबसूरत नई आउटफिट की जरूरत है और तुम्हारे लिए वो मैं बनाऊंगी। मुझे बहुत खुशी मिलेगी।
ये बहुत ही अच्छा ऑफर है रैरिटी, पर मैं तुम्हें ये नहीं करने दे सकती। तुम्हारा काम बहुत बढ़ जाएगा। ये ड्रेस ही ठीक है।
twilight sparkle, मैं तुम्हारे लिए नई ड्रेस बनाना चाहती हूँ।
पर
अब एक भी शब्द नहीं, मैं ना बिल्कुल नहीं सुनना चाहती।
वेल, अगर ऐसा है तो तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया रैरिटी। तुम्हारा काम देखकर मुझे यकीन है ये ड्रेस बहुत खूबसूरत होगी।
जरा मुझे सोचने दो। एप्पलजैक, तुम्हें भी एक नया गाउन चाहिए।
गाउन? मैं तो बस अपने पुराने कपड़े पहनने वाली हूँ।
हाँ, क्या तुम सीरियस हो एप्पलजैक? तुम्हें अच्छे कपड़े पहनने ही होंगे क्योंकि वो बहुत बड़ी पार्टी है।
हम्म, नहीं।
कैसा रहेगा अगर मैं तुम्हारे पुराने कपड़ों को थोड़ा सा स्टाइलिश बना दूं?
ओके, ठीक है, क्यों नहीं। अब तुम कह रही हो तो बस उन्हें ज्यादा रंग बिरंगा मत बनाना, ठीक है ना?
डील।
नीचे से हट जाओ।
माफ करना, नई ट्रिक जरा सी गड़बड़ हो गई।
हम्म, आइडिया! मैं तुम्हारे लिए भी एक आउटफिट बना दूंगी rainbow dash गाला में पहनने के लिए।
आउटफिट? वो किसके लिए?
मैं एक तुम्हारे लिए, एक तुम्हारे लिए, तुम सबके लिए आउटफिट्स तैयार कर दूंगी। और हाँ, पिंकी और फ्लटरशाई के लिए भी। और जब मैं काम खत्म कर लूंगी हम अपना फैशन शो भी रख सकते हैं।
शानदार आइडिया है, पर तुम्हें यकीन है तुम ये संभाल लोगी?
हाँ, काम तो बहुत ज्यादा है पर मेरे बिजनेस के लिए बहुत ही सही रहेगा और साथ में मजा भी बहुत आएगा।
मजा? मुझे मजा करना पसंद है।
तो फिर डील डन, हम एक फैशन शो करेंगे जिसमें स्टार होंगे हम।
ये! तो तुम्हें बस इतना करना है, शानदार और बहुत ही खूबसूरत आउटफिट्स, एक दो तीन चार पाँच, तुम्हें मिलकर छह ponies के लिए आउटफिट्स बनाने हैं।
<laughs> एप्पल जैक, <laughs> तुम तो ऐसे कह रही हो जैसे ये बहुत ही मुश्किल काम है।
हर एक थ्रेड से बनता है ड्रेस, ट्वाइलाइट की ड्रेस, ध्यान से पैटर्न काटना है, फैब्रिक का फॉल भी देखना है, इसका रंग भी परफेक्ट है, नहीं करनी मुझे जल्दबाजी, आगे पीछे हो ना जाए कुछ भी, सिल रही हूँ ट्वाइलाइट की ड्रेस। कपड़े की डिटेल्स चेक करूँ, सुंदर नेकलाइन, बिल्कुल टाइम ना वेस्ट करूं, ड्रेस उसकी ही पसंद का, चाहे ना फॉर्मल्स पहनना पड़ेगा मुझको ध्यान रखना, उसको तो है बस सेल करना। ये है एप्पल जैक की नई ड्रेस। ड्रेस बनाना है इजी, pinkie pie के लिए हो कुछ पिंक, फ्लटरशाई के लिए हो ब्लू, इसको ब्लेंड करके ये रंग नहीं यूज करूं। हो नाजुक या दिलकश हो, हुक और आई, ओहो कैसे करूं मैं ट्राई, हो जाए जो उसको फिट, कर दे मैजिक ड्रेस को हिट, फिर भी फिट नहीं हुई तो टैंक जैसी नहीं लगी रेनबो, सिल रही हूँ रेनबो की ड्रेस। हर एक पीस मैं काटूं और इन पे फिट कर दूं, हर धागा कर दूं प्रेस, अब बन गई मत लो स्ट्रेस, बनती है ऐसे ड्रेस।
बस हो गया, आंखें बंद ही रखना, देखना मत। ओके, अब तुम आंखें खोल सकती हो। <gasps> ये तुम्हारे नए आउटफिट्स हैं।
अपने पुराने कपड़ों के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है एप्पलजैक? शानदार है, है कि नहीं? और ट्वाइलाइट, ये ड्रेस मैंने तुम्हारे लिए बनाई है और मैंने हर ड्रेस को उस pony की यूनिक पर्सनालिटी को जाहिर करने वाली थीम पर डिजाइन किया है। और इस वाली में कलर सोचने में तो मुझे बहुत वक्त लगा rainbow dash, पर आखिर मैंने कर दिखाया। और ये कितनी खूबसूरत लग रही है, है ना? और मुझे यकीन है तुम्हें अपनी ड्रेस बहुत पसंद आएगी फ्लटरशाई। ये किसी स्प्रिंग सॉन्ग जैसी है। और pinkie pie, ये देखो, पिंक तुम्हारा फेवरेट। ये सब लाजवाब है ना?
वाह, मेरा मतलब
हाँ, ये तो, ये वाकई कुछ तो है।
हाँ, कुछ तो है।
मुझे ये कुछ पसंद आया, कुछ मेरा फेवरेट है।
ये अच्छा है।
लेकिन बात क्या है, क्या तुम्हें पसंद नहीं आई?
नहीं, ये अच्छी है।
हम तुम्हारे शुक्रगुजार हैं, तुमने बहुत मेहनत से इन्हें बनाया। मेरी वाली इतनी कूल नहीं है। उसी ने पूछा।
मेरे ख्याल से हम सब ये कहना चाह रही हैं कि ये ड्रेसेस वैसी नहीं है जैसी हमने सोची थी।
हाँ
हाँ।
ठीक है, कोई बात नहीं, मेरे पास और भी बहुत आइडियाज हैं। ये मेरी बस पहली कोशिश थी। तुम सब मेरे दोस्त हो और मैं चाहती हूँ तुम हंड्रेड एंड टेन परसेंट सेटिस्फाइड हो। चिंता मत करो, मैं इन्हें फिर से बना दूंगी।
ओह रैरिटी, उसकी कोई जरूरत नहीं, ये ठीक है।
मैं चाहती हूँ ये ठीक से बढ़कर हो। मैं चाहती हूँ तुम्हें ये ड्रेसेस परफेक्ट लगे और तुम अच्छी दिखो।
तुम्हें यकीन है? मेरा मतलब तुम क्यों परेशान होती हो?
ओह, ऐसी कोई बात नहीं है, सच में मैं इंसिस्ट कर रही हूँ।
वेल, अगर ऐसा है तो thank you again Rarity.
<laughs> ये मैंने क्या मुसीबत मोल ले ली।
हेलो, तुम मुझसे मिलना चाहती थी?
फ्लटरशाई, तुम्हारा नया गाउन तैयार है। मैंने इसे पूरा फिर से बनाया है। मुझे यकीन है तुम्हें पसंद आएगा। तो कैसा लगा तुम्हें?
मुझे ये बहुत पसंद आया।
ओह, तुम बस ऐसे ही कह रही हो ना?
नहीं नहीं, सच में ये अच्छा है।
अच्छा है?
अच्छा है।
अगर तुम्हें ये पसंद नहीं आया तो मुझे बता सकती हो।
ओह, पर मुझे ये पसंद आया।
पसंद आया या बहुत पसंद आया?
आ, दोनों।
नहीं, एक चुनो।
प्लीज मुझे ये मत पूछो।
बस मुझे सच सच बताओ, तुम क्या सोच रही हो?
नहीं, ये ठीक है।
बताओ मुझे।
नहीं, ठीक है।
बताओ मुझे।
मुझे ये पसंद है।
मुझे बताओ, बताओ, बताओ।
ठीक है, क्योंकि तुम सच में जानना चाहती हो। आर्म साइज बहुत टाइट है। मिडी कॉलर और शॉल निपल साथ में अच्छे नहीं लग रहे। हेम्स मशीन से सिले गए हैं, प्लीट्स अनइवन है और ये फैब्रिक बहुत खराब है। तुमने यहाँ बैक स्टिच का इस्तेमाल किया है जबकि यहाँ एक टॉप स्टिच या फिर ब्लैंक स्टिच की जरूरत थी। पर आम, पता है, आम, तुम जो करना चाहो मुझे चलेगा।
तो मेरी बेल्ट के स्टार्स का बिल्कुल ठीक होना बहुत जरूरी है और रायन के बेल्ट पर थ्री स्टार्स है, ना कि फोर।
मेहनत से बनती हर ड्रेस, डेडलाइन है और है क्लाइंट का भी स्ट्रेस। चाहे फैब्रिक भी हो परफेक्ट, उन्हें कुछ और चाहिए रात तक। देखो कलर्स भी है प्यारे, लाइट में पता चलेगा तुम्हें फर्क। मैंने बनाई है ये ड्रेस।
अगर मेरे गाउन में कुछ लॉलीपॉप्स होती तो वो बिल्कुल मेरे जैसा लगता। वेल, मुझे लगता है वेल,
बलून्स, do it.
ठीक है तो फिर बस एक और चेंज, फिर से कर रही हूँ स्टिच। हे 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 फ्लटरशाइन, मुझे साफ साफ कह दो रेनबो क्या चाहती हो तुम। ओ my God, अब टाइम भी है कम, भूला मत कि एप्पल जैक चाहती है शाइन। ड्रेस मेकिंग है इजी क्रिसमस के टाइम पर, जैसा भी ड्रेस चाहो जाओ मनपसंद ड्रेस लेकर।
वो कॉन्स्टेलेशन केनिस मेजर है, ना कि minor.
French haute couture please.
अगर बारिश हुई तो शूज
और बलून्स। नहीं, इतने ज्यादा हो गए। ज्यादा कैंडी, कम कैंडी। रुको, मुझे पता है। स्ट्रीमर्स, स्ट्रीमर्स, ये किसकी ड्रेस है? ठीक है, स्ट्रीमर्स।
क्या?
क्या तुम भी मुझे कुछ बदलने के लिए नहीं कहने वाली हो?
नहीं, मैं बस चाहती हूँ मेरी ड्रेस कूल हो।
क्या तुम्हें ये कलर पसंद नहीं आया?
कलर ठीक है, बस थोड़ा कूल बना दो।
और इसकी शेप?
शेप ठीक है, बस पूरी चीज को you know cool बना दो। इसे तकरीबन बीस परसेंट और कूल बना दो।
ले नहीं पाते हम डिसीजन, पता नहीं हमको क्या पसंद है। बनना चाहते हैं हम स्टाइलिश, हमको सुंदर लगना है। स्टाइल से बाहर जाए चाहे, लेकिन हो अपने बजट में। चाहे हो कितनी भी टेंशन, बस ठीक हो प्रेजेंटेशन। हर एक पीस मैं काटूं और इन पे फिट कर दूं, हर धागा कर दूं प्रेस, अब बन गई मत लो स्ट्रेस, बनती है ऐसे ड्रेस।
ओह ओपल, ये मेरी आज तक की बनाई ड्रेसेस में सबसे बदसूरत है। हाँ। ओके, मैंने वो सब किया जो तुम लोगों ने कहा। अब कुछ भी दिल में मत रखना, मुझे सच सच बताना तुम्हें ये कैसी लगी।
ओह my,
ये परफेक्ट है।
ये कूल है, मैंने आज तक ऐसी ड्रेस नहीं देखी। ये बिल्कुल वैसी है जैसे मुझे चाहिए थी।
ये बिल्कुल वैसी है जैसे मुझे चाहिए थी।
हाँ।
Thank you Rarity.
हाँ, क्या तुम उतना खुश हो जितना हम हैं? हाँ हाँ हाँ। वेल, मैं खुश हूँ कि तुम सब लोग खुश हो और अब मैं चैन की सांस ले सकती हूँ।
तुम्हें यकीन नहीं होगा। क्या तुमने हॉइटी टॉइटी के बारे में सुना है?
कैंटलॉट का big wig fashion hot shot?
हाँ, उसे तुम्हारे फैशन शो के बारे में पता चला, शायद मैंने ही उसे बताया हो। और वो कैंटलॉट से यहाँ तुम्हारा काम देखने आ रहा है।
ओह डियर, तुम उसे बहुत सारी ड्रेसेस बेच सकती हो। तुम्हारा बिजनेस तो चल पड़ेगा।
वाह, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा।
वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है।
हॉइटी टॉइटी, वो यहाँ आ रहा है, वो भी इन ड्रेसेस को देखने।
यप, तैयार हो जाओ, अब तुम्हारे सपने सच होने वाले हैं।
वाह, कितना मजा आ रहा है। वाह, बड़ा मजा आएगा।
वो आ रहा है। ओके, रिलैक्स रैरिटी, तुम्हारे दोस्तों को उनके आउटफिट्स पसंद आए तो उसे भी जरूर पसंद आएंगे। हाँ, ये लाइट्स को क्या हुआ? ओह हाँ, इसका मतलब है कि शो शुरू होने वाला है।
शुरुआत से ही एक्वेस्ट्रिया के शाही लोग ऐसे pony फैशंस के लिए बेकरार रहे हैं जो उनकी सोल्स को एक्सप्रेस करे। आपने सही सुना, एक परफेक्ट गाउन के लिए इंतजार करते हुए हमें कई दशक नहीं कई सदियां बीत गई हैं और आखिर में आज एक्वेस्ट्रिया का वो इंतजार खत्म होता है। जोरदार तालियां हो जाए हमारे फैशन डिजाइनर रैरिटी के लिए।
सब लोग हमारी तरफ ऐसे क्यों देख रहे हैं? ओह डियर, ड्रेसेस कुछ ज्यादा हो गई। पता नहीं, शायद थोड़ी सी।
ओह, इस नौसिखिए डिजाइनर ने सब कुछ बेकार बना दिया है। कुछ भी अच्छा नहीं, सिर्फ किचन सिंक को छोड़कर। ये बहुत भद्दा है। मैंने अपनी जिंदगी में इन आउटफिट से बदसूरत चीज कभी नहीं देखी। कितना शर्मनाक है। हमारी आंखों के सामने ये बेहुदा डिजाइन लाने के लिए कौन जिम्मेदार है? और मेरा कीमती टाइम वेस्ट करने के लिए भी।
ओह, मुझे कहीं छुपा लो।
बाहर आओ और सबकी तारीफें बटोर लो। तुमने इसके लिए बहुत मेहनत की है। ये वुहू, शाबाश रैरिटी।
रैरिटी, क्या तुम ठीक हो? तुम कई दिनों से बाहर नहीं दिखी। अब मैं कभी बाहर नहीं आऊंगी। अब मैं बोनीविल को कभी अपना चेहरा नहीं दिखाऊंगी। यहाँ मेरी कोई पहचान हुआ करती थी, मेरी इज्जत थी। मैं ड्रेसेस बनाया करती थी, सुंदर खूबसूरत ड्रेसेस, पर अब सब ponies मुझ पर हंस रही हैं। मैं बस एक मजाक बनकर रह गई हूँ। <laughs>
तुम कोई मजाक नहीं हो रैरिटी।
वैसे एक तरह से सही है।
बाहर आओ और हमसे बात करो।
मुझे अकेला छोड़ दो, मैं अकेले रहना चाहती हूँ। मैं डूबना चाहती हूँ जिसमें ponies डूबा करती हैं। क्या ponies गम में डूबा करती है? ओ, जरा सुनो तो, मुझे तो ये भी नहीं मालूम मुझे किस में डूबना है। मैं किसी काम की नहीं, बिल्कुल बेकार हूँ। <laughs>
अब हम क्या करें?
आ, शोर मचाए।
ये तो तुम्हारा काम है।
हम रैरिटी को ऐसे नहीं छोड़ सकते।
वो एक पागल कैट लेडी बन जाएगी।
उसके पास बस एक कैट है।
उसे जरा वक्त दो। शहर छोड़कर जाना, मेरे ख्याल से मुझे ये शहर छोड़कर चले जाना चाहिए कहीं दूर। पर मैं कहाँ जाऊंगी और मैं अपने साथ क्या लूं? ये सारा सामान पैक करने में तो बहुत वक्त लग जाएगा। जब आप शहर छोड़कर जा रहे हो तो आप क्या क्या साथ लेना चाहेंगे? क्या गर्म कपड़े रख लूं?
हाँ?
ओपल, ओपल, तुम वहां ऊपर कैसे पहुंची? वहीं रुको प्यारी बच्ची, ममा आ रही है। rainbow dash, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ओपल को ऐसे पेड़ में अटकाने की?
नहीं तो हम तुम्हें बाहर कैसे लाते और कैसे दिखाते? ये
क्या है ये? ये क्या है? आ, आ, हम सबने मिलकर तुम्हारे लिए ये ड्रेस तैयार की है।
अच्छा हुआ फ्लटरशाई को स्टिचिंग की जानकारी है।
क्या तुम्हें ये पसंद आई?
पसंद आई? पसंद आई?
ओह, उसे पसंद नहीं आई।
नहीं, मुझे ये पसंद नहीं आई।
ओह।
बल्कि बहुत पसंद आई। तुम ponies ने तो कमाल कर दिया। ये बिल्कुल वैसी है जैसा मैंने सोचा था।
हमने बस तुम्हारे शानदार डिजाइन को फॉलो किया।
जो हमें तुम्हें हमारे आउटफिट्स के साथ करने देना चाहिए। तुमने जो सबसे पहले ड्रेस डिजाइन की थी वो बिल्कुल परफेक्ट थी।
हम अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हैं।
तुमने हमारी ड्रेसेस को जैसा हम चाहते हैं वैसा बनाने के लिए बहुत मेहनत की और हमने नतीजा देख लिया।
ओह, मैंने तुम्हें माफ किया,
वेल, ये तुम्हारा बड़प्पन है।
पर मेरा करियर तो पूरी तरह से बर्बाद हो गया।
ओह हाँ, वो तो है।
शायद नहीं।
ठीक है, लेकिन जरा जल्दी करना। प्लीज जल्दी करो।
हेलो, ये वो डिजाइनर तो बिल्कुल नहीं हो सकती। बेहद खूबसूरत। और अचानक मुझे कुछ डच एप्पल पाई, डंडी पर लगे कैंडीड एप्पल्स और एप्पल टर्नओवर्स, एप्पल कैंडी खाने का मन कर रहा है। शानदार। ओह, ये तो लाजवाब है। इसे कहते हैं फैशन शो। ओह, ये ड्रेसेस वाकई बेहद सुंदर है। इन्हें किसने बनाया? सामने आओ, अपना चेहरा दिखाओ। ब्रावो ब्रावो, क्या बात है, मजा आ गया।
Oh, thank you, thank you, oh, thank you so much.
Dear Princess Celestia, इस हफ्ते मेरी बहुत ही टैलेंटेड दोस्त रैरिटी ने सीखा कि अगर आप सब ponies को खुश करने की कोशिश करते हैं तो आप किसी को खुश नहीं कर पाते, और खासकर खुद को। और मैंने सीखा कि अगर कोई pony आपकी मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाए, जैसे कि आपके लिए एक सुंदर ड्रेस बनाए, तो आपको उस काम में कमियां नहीं निकालनी चाहिए जो किसी ने पूरे मन से आपके लिए किया हो। दूसरे शब्दों में, एक गिफ्ट में मिले घोड़े के दांत नहीं गिनने चाहिए।
रैरिटी, तुम्हारे शानदार फैशन डेब्यू के लिए कंग्रेचुलेशंस। क्या तुम मुझे अपने खूबसूरत ड्रेसेस को मेरे best of the best boutique में लगाने दोगी? प्लीज मुझे ना मत कहना। और अब मैं चाहता हूं कि तुम अगले ट्यूसडे तक मेरे लिए हर ड्रेस की एक दर्जन कॉपीज बनाओ।